ABPS NEWS.
नमस्कार, ABPS न्यूज़ में आपका स्वागत है और इस समय हम मौजूद हैं दारुल शफा में। दारुल शफा लखनऊ, जहां सभी विधायक और मंत्री लोगों का आना जाना लगा रहता है। ऐसे में पंचायतों की बात करने के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर कमल सिंह मलिक, विधायक भारतीय जनता पार्टी, और उनके साथ में मौजूद हैं हाजी मोहम्मद उस्मान साहब। अब हम ये जानेंगे कि पंचायत की जरूरत क्या है और उस पर सरकार का जवाब क्या होगा। सबसे पहले हम रुख करेंगे हाजी मोहम्मद उस्मान साहब का, जो अखिल भारतीय प्रधान संगठन के राष्ट्रीय संरक्षक हैं। सवाल क्या कर, पूछना चाहेंगे आप सरकार से पंचायतों के संबंध में?
मैं सबसे पहले तो ABPS न्यूज को बधाई देना चाहता हूं कि वो इस तरह के कार्यक्रम लगातार आयोजित कर रही है और पंचायतों की समस्याएं लोगों के सामने रख रही है और सरकार तक पहुंचाकर उसका सुधार कराना चाहती है। मैं खासकर अपनी उत्तर प्रदेश और केंद्र, क्योंकि दोनों जगह भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और उसी भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हमारे विधायक जी डॉक्टर कमल सिंह जी यहां पर मौजूद हैं। मैं एक बड़ी खास बात कहना चाहता हूं कि सरकार, खासकर केंद्र सरकार की तरफ से पहले तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक लाया गया और उसके बाद इसको भारतीय जनता पार्टी की सरकार के जमाने में ही हमारे उत्तर प्रदेश में लागू किया गया। उस समय माननीय कल्याण सिंह जी यहां के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। हम शुक्रगुजार हैं उस समय की भारतीय जनता पार्टी सरकार के, और आज फिर उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, लेकिन तिहत्तर में संविधान संशोधन विधेयक की ग्यारहवीं अनुसूची जो संविधान की है उसके मुताबिक जो उनतीस अधिकार पंचायतों को सौंपे जाने थे वो अभी तक पूर्णतया नहीं सौंपे गए हैं, बल्कि लगातार कहीं ना कहीं उन अधिकारों में कटौती की जाती है। और जो सत्ता विकेंद्रीकरण की बात थी और गांधी जी का ग्राम स्वराज का सपना साकार करने की बात थी, वो अभी भी कहीं ना कहीं पूरी तरह से साकार नहीं हुआ है। मैं चाहता हूं पंचायतों को वो अधिकार दिलाने में हमारी ये सरकार और क्या-क्या मदद कर सकती है, मैं कुछ इस तरह की बातें अपने माननीय विधायक जी के माध्यम से दोनों सरकारों तक पहुंचवाना चाहूंगा। लेकिन उससे पहले चाहता हूं हमारे विधायक जी इस बारे में कुछ ऐसा आश्वासन दें कि मैं जिन जिन बिंदुओं पर बात करूं वो यकीनन अपना सहयोग उसके लिए प्रदान करने के लिए तैयार होंगे।
जी विधायक जी, क्या कहना चाहेंगे?
अखिल भारतीय
प्रधान संघ, अखिल भारतीय प्रधान संघ के अपने उस्मान साहब को, जो वास्तव में जागरूक हैं, ग्राम पंचायतों को अधिकार मिले, ग्राम पंचायतें एक तरह से स्वावलंबी बने, ग्राम पंचायतें वो अपने में एक केंद्र बने, एक वो स्वायत्त केंद्र बने, और इसके लिए वो लगातार अपने विचार रखते रहते हैं पूरे देश में, और जो उनकी अवेयरनेस है इसके लिए मैं इसके लिए उनको धन्यवाद देना चाहता हूं। जैसा उन्होंने बताया कि हम लोग तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक लेकर के आए थे, चूंकि महात्मा गांधी जी का सपना था कि भारत गांव में बसता है और गांव उसके प्राण हैं, ये स्वयं अपने आप खड़े हों, वो स्वावलंबी बने, वो अपनी समस्याओं को खुद सुलझाएं और गांव केंद्रित अपने प्रजातंत्र की व्यवस्था बने। तो इसके लिए हम लोग तिहत्तरवां संशोधन विधेयक लेकर के आए थे। उसमें उस समय भी हमारी प्रदेश में सरकार थी, आ, कल्याण सिंह जी बहुत ही कामयाब मुख्यमंत्री थे, और पुनः हमारी सरकार चौहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक लेकर के आई है, और उसमें आप देखते हैं गांवों को बहुत सारे अधिकार मिले हैं, जिन अधिकारों को अभी बहुत सारी स्थितियां जो अधिकार मिले हैं वो कई बार ब्यूरोक्रेट्स में फंस करके रह जाते हैं। हम उन अधिकारों को ठीक से ग्राम प्रधान पढ़ते नहीं, और कई बार ग्राम प्रधान ब्यूरोक्रेट्स की कठपुतली बनने के कारण से वो जनता तक वो लाभ नहीं पहुंचा पाते। तो मैं उस्मान साहब से आग्रह करूंगा क्या जो ग्राम प्रधान हैं वो अपनी अधिकारों के प्रति सचेत रहें और एक क्लास, एक कोई भी उनका वर्कशॉप निश्चित रूप से एक चलना चाहिए, जिसमें क्या ग्राम प्रधान उस सारे अधिकारों को जान जाएं, और जिससे क्या जो चीज जनता को जितना लाभ मिलना चाहिए, केंद्र सरकार जो धन आज ग्राम प्रधानों को दे रही है वो धन ठीक से जनता की जो आवश्यकताएं हैं जिसके लिए धन दिया जाता है वहां तक वो पहुंचे, वहां तक वो लगे। इसके लिए हम पूर्णतः कटिबद्ध हैं। कहीं भी हम जो उस्मान साहब कह रहे हैं, जैसी उनकी अपेक्षा है, वो ग्राम इसके अध्यक्ष हैं अखिल भारतीय, हमारी सरकार पूरी तरह से इसके लिए कटिबद्ध है। हम आपके साथ सदा खड़े हैं।
राष्ट्रीय संरक्षक हैं आप, आपका सरकार से क्या सवाल होगा अगला?
मैं अपने संगठन के माध्यम से दोनों सरकारों से सबसे पहली मांग ये करता हूं कि तिहत्तर में संविधान संशोधन के मुताबिक हमारे पूरे देश में कोई समान पंचायती राज व्यवस्था लागू होनी चाहिए। एक ऐसा नया संशोधन लाया जाए ताकि केरल और तमिलनाडु, कुछ जो दक्षिणी राज्य हैं, वहां पर पंचायतों की स्थिति बहुत मजबूत है, उन्हें बहुत सारे अधिकार सौंपे गए हैं। ऐसा ही पूरे देश में समानता के साथ इसको लागू किया जाए। दूसरी मेरी अपनी हार्दिक इच्छा है कि हम जब सत्ता विकेंद्रीकरण की बात करते हैं तो उसमें राज्यों को कितना ही बढ़ा दिया जाए, कितना ही जिलों का गठन कर दिया जाए, आम जनता को इसका कोई फर्क तब तक महसूस नहीं होगा जब तक उसकी तमाम जरूरतें पंचायत स्तर पर पूर्ण न हो। ऐसा करने के लिए पंचायतों को अपना पूर्णकालिक सचिव, एक कार्यालय जब तक ना मिलेगा और वहां पर लोगों की, आम लोगों की जरूरतें पूरी नहीं स्थानीय तौर पर होंगी, तब तक उसकी अहमियत को लोग नहीं जानेंगे। तो कम से कम वो दोनों सरकारें कोई ऐसा कदम लाजमी तौर पर उठाएं कि पंचायतों का अपना कार्यालय हो और उनका पूर्णकालिक कोई सचिव की वहां तैनाती हो और आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, वो छोटे छोटे वो तमाम प्रमाण पत्र, चाहे वो मृत्यु प्रमाण पत्र हो, परिवार रजिस्टर की नकल हो, ये छोटी छोटी तमाम चीजें उनकी उसी कार्यालय से उनको मिलती रहा करें। ये तभी संभव हो पाएगा जब उनका अपना कार्यालय हो।
जी, सवाल ये है कि पूरे देश में एक ही पंचायती राज का कानून क्यों नहीं है? प्रधानों को जो अधिकार उन तिहत्तरवें संविधान संशोधन में दिए गए हैं वो अब तक क्यों पूरे नहीं हो पाए?
देखिए, जैसा उस्मान साहब ने बताया, तमिलनाडु में और दूसरा प्रदेश केरल में, वहाँ ग्राम पंचायतों को बहुत ज़्यादा अधिकार हैं और हमारे यहाँ उससे थोड़ा हम लोग अभी उतने अधिकार हम ग्राम पंचायतों को नहीं दे पाए। लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, जो हमारी केंद्र की सरकार है वो पंचायत राज को लेकर के उसका मोटो है कि ये अपने में एक स्वतंत्र बॉडी बने ग्राम। मैं उस्मान साहब से इत्तेफाक रखता हूँ, मैं उनकी बात को बिल्कुल डिक्टो में बोल रहा हूँ कि हमारी सरकार का सपना है गांव में रहने वाला व्यक्ति वो अपने को एक स्वतंत्र बॉडी में वहीं उसको ऐसा ना हो कि मुझे कहीं और जाना पड़ेगा, मुझे कोई ब्यूरोक्रेट से कोई काम है, मेरे को तहसीलदार हैं और हैं, वो सब लोग जाकर के गांव में समस्या सुने, गांव का प्रधान वो सारी चीजों को लेकर के गांव की जो समस्याएं हैं तो उसके लिए अभी कार्यालय हो, हम लोगों ने किया भी है, आगे बढ़े हैं, टेलीफोन दिए हैं, कई जगह वाईफाई की भी व्यवस्था है, तो इस तरह बढ़ रहे हैं, कोई ना कोई कार्यालय, कुछ ना कुछ उसमें अपना कोई सचिव, और जिस समय अभी ग्राम पंचायतें जब इस स्तर पर आ जाएंगी तो आने वाला समय होगा, तो जैसा उस्मान साहब कह रहे हैं वो साकार होने वाला है। ग्राम पंचायतें अपने ठीक गति के साथ आगे बढ़ रही हैं, वो एक अपना स्वावलंबन का एक जो निश्चित क्रम है उस क्रम पर सरकार चरणबद्ध तरीके से आगे बढ़ रही है और निश्चित रूप से इन सारे संशोधनों को एक ये संशोधन अपने आप में समुचित विकास कर सकें उसके लिए हम लोग कटिबद्ध हैं।
जैसे अभी आपने बताया कि पंचायतों के लिए वाईफाई की इसकी सुविधा हो रही है, लेकिन हमारे लोग बहुत से ऐसे गांव में गए जहां पंचायत के पास में पंचायत घर तक नहीं है।
पंचायत घर तो लगभग हर गांव में तय है। कहीं कई बार ऐसा होता है ग्राम पंचायत बन गए और गांव में कई बार विकास को लेकर के एक स्वीकार्यता, समान स्वीकार्यता नहीं मिल पाती। कई बार भूमि नहीं है, कई बार कोई दूसरे लोग हैं जो विपक्ष में जो लड़े थे वो नहीं चाहते कि विकास हो कुछ हो, तो कई बार विकास बाधित हो जाता है। कई बार ग्राम पंचायत वहां हम नहीं बना पाते और कार्यालय भी नहीं बना पाते कोई इस तरह का, तो ऐसी समस्या होगी। मैं समझता हूं सब जगह अगर कहीं जगह है, भूमि है, तो सबसे पहले गांव में इसको अनुमति मिलती है और बनता है। कहीं कोई रेयर केस होगा, कोई होगा इस तरह का, मैं नहीं मानता ऐसा। उस्मान साहब हैं, जनरली गांव में बन गए।
जी, आपसे ये पूछना चाहूंगा कि आपके क्षेत्र में, आपका तो पूरा ही क्षेत्र है, पूरे भारत के आप राष्ट्रीय संरक्षक हैं, तो आप क्या मानते हैं, क्या सरकार से इत्तेफाक रखते हैं?
अभी भी बहुत सारी पंचायतें वंचित हैं अपने उस कार्यालय से या उस पंचायत भवन से। लेकिन मैं खासकर अपने विधायक जी का ध्यान एक खास बात पर केंद्रित करना चाहूंगा। अभी तकरीबन 10 महीने योगी जी की सरकार को उत्तर प्रदेश में आए हुए हुए हैं, लेकिन जैसे ही योगी जी की सरकार आई उसने खनन की नीति को सुधारात्मक दृष्टि से पुरानी नीति को निरस्त किया और उसकी वजह से सामग्री के दामों में बेतहाशा वृद्धि हुई। लेकिन अभी तक लगातार वो दाम बढ़ रहे हैं, घटे नहीं हैं। लेकिन पंचायतों में जो रेट है उसका वही पुरानी दरें उसमें लागू हैं और ये पंचायतों की बहुत बड़ी समस्या है, जिस पर मैं चाहता हूं कि वो अपने दूसरे साथियों को भी अपने साथ जोड़ें। अलबत्ता वो मजदूरी को लेकर है, श्रम को लेकर है, मजदूरी के दरों को लेकर है। अब उसमें अगर उल्लेखनीय वृद्धि है तो ठीक है, और अगर वो वृद्धि कम हो तो मैं चाहता हूं मजदूरों के हित में, आम लोगों के हित में लाजमी तौर पर उसमें संशोधन कराया जाए। और यहां पर मैं एक और खास बात भी कहना चाहूंगा, पंचायत स्तर पर जो बहुत सारे मानदेय पर कर्मी तैनात हैं, वो चाहे आंगनवाड़ी हो, आशाएं हो या दूसरे और लोग हों जो नीचे केवल मानदेय पर काम करते हैं, साथ में उनके भी मानदेयों के बारे में भी वो अगर बात करें तो ये आम लोगों के और ग्रामीण क्षेत्रों से जुड़े हुए लोगों के हित में होगा।
जी विधायक जी।
उस्मान साहब ने जो चिंता व्यक्त की है, गांव में बालू और इसको लेकर के जो भवन निर्माण की सामग्री है उसको सभी लोग जानते हैं। आम जनता इस बात को कम जानती है कि जो पिछली सरकारों में जो नीति हाई कोर्ट ने बनाई है वो पूरी तरह से आंशिक रूप से उसमें कुछ निर्देश थे, लेकिन अब जो नीति बनी है उसको प्रत्येक स्टेट में लागू किया गया है और वही पूरे भारत के अंदर लागू है। और इसमें प्रदेश सरकार का कोई इसमें रोल नहीं है, उसकी भूमिका नहीं है। चूंकि जो ये बहुत महत्वपूर्ण विषय था, लोग खनन करते थे और उसको खनन का ऐसा धंधा था जिसमें एक बहुत बड़ा भूमाफिया गर्दी थी, वो विषय पहुंचा और हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च संस्था है और जो वो किसी चीज़ पर दिशा निर्देश दे देती है, कोई भी रूलिंग बना देती है, तो उसको फिर वो फॉलो करना पड़ता है हंड्रेड परसेंट। उसी क्रम में अब ये उत्तर प्रदेश की सरकार बनी, माननीय आदित्यनाथ योगी जी की सरकार बनी, तो उसमें वो सारी जो पिछली पॉलिसी थी उसको कड़ाई से सुप्रीम कोर्ट की पॉलिसी को हमें फॉलो कराना पड़ा। उसके कारण से बहुत सारी दिक्कतें हैं। बालू का खनन का तुरंत काम ऐसे ला करके नहीं कर सकते, उस पर बहुत सारे पेनल्टीज़ हैं, कोई भी पकड़ा जाएगा, उसके कारण से बहुत सारी दिक्कतें आई हैं। सरकार इस चीज़ पर विचार कर रही है और ये कोई राजनीति का बिल्कुल बिल्कुल विषय नहीं है। इसमें सत्ता पक्ष और प्रतिपक्ष दोनों मिल करके क्या हो सकता है। हम लोग सुप्रीम कोर्ट में भी अपने सुझाव दिए हैं किस तरह से है। मेरा तो क्षेत्र जो गढ़मुक्तेश्वर है वो सारा खनन का क्षेत्र है, बहुत बड़ी मारामारी है। अभी मैं, मैं आया हूँ तो जनता में बड़ा त्राहिमाम है। जो लोग अपना कुछ भी छोटा काम करते थे, ले आए अपना दस परात बीस परात और उसने काम कर लिया। आज उनको दस परात भी लेना होगा तो कहीं से खरीद के लाएंगे। पहले लोग ला करके अपने यहाँ भंडारण कर लिया करते थे, वहाँ से बेच दिया करते थे, तो भंडारण वालों को भी लाइसेंस चाहिए। तो एक बड़ी समस्या है वास्तव में, और इसके कारण से सारे विकास के कार्यों में कहीं ना कहीं जो गति होनी चाहिए वो नहीं है। और इसको हम लोग, सरकार इसके लिए बहुत गंभीर है और कोई ना कोई रास्ता सुप्रीम कोर्ट को सुझाव दे करके कोई ना कोई रास्ता निकलेगा। अभी भी निकाला है, जो मिट्टी का भंडार, जो मिट्टी का खनन था, कहीं से उठाना था, तो उसमें दस ट्रॉली के लिए कोई पाबंदी नहीं है और ला सकते हैं। लेकिन सरकार इसके लिए, जनता जिस चीज़ से त्राहिमाम है उसमें सरकार का ध्यान नहीं है, ऐसा नहीं है, लेकिन कोई ना कोई रास्ता ऐसा चाहते हैं। अगर कहीं भी हमने इसको थोड़ी सी भी ढिलाई करते हैं तो पता चली जो माफिया लोग हैं वो उसका तुरंत लाभ उठाते हैं। तो इसमें कोई ना कोई नीति बनने वाली है। और जो अभी तक पिछले दस महीने में अमेंडमेंट हुए हैं वो थोड़ा आंशिक है, जिसके कारण से दिक्कत आ रही है कुछ ना कुछ इसमें, और सरकार बनाएगी और काम, विकास के कामों को गति मिलेगी गांव में।
में जल भराव की समस्या दूर करें या रास्तों में जल भराव की समस्या दूर करें, तो पंचायतों को एक तरह से पूरी छूट दे दी जाए, गांव पंचायतों को पूरी छूट मिले कि वो अपना जितना काम करें उसमें खनन के प्राविधान लागू ना हो। मैं चाहता हूं हमारे विधायक जी अपना एक प्रेशर ग्रुप बनाकर हमारी इस बात को भी वहां पर पेश करेंगे।
जी विधायक जी, इस मामले पर क्या कहना चाहेंगे?
निश्चित रूप से ग्राम पंचायतों को, जैसा उस्मान साहब कह रहे हैं कि उनको इतनी छूट होनी चाहिए कि गांव विकास के कामों में, वो खनन में उनको छूट मिले।
तो एक इसका वर्गीकरण की एक कैसे इसका वर्गीकरण हो सके, कैसे एक, एक बड़ा काम है, उसको किस तरह से कोई पर्टिकुलर एरिया उनको दिया जाए, कुछ है। और निश्चित रूप से अच्छा सुझाव है, इसको गांव को मिलेगा तो आज दिक्कत है, मैं भी जानता हूं मेरे क्षेत्र में भी है, जो लोग गांव में काम कर रहे हैं वो लोग आते हैं और विचार करेगी सरकार इस पे, हम भी सुझाव रखेंगे क्या हो सकता है, किस तरह से सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग को भी हम लोग फॉलो करें और कैसे आम जनता को भी लाभ पहुंचे, आम जनता ये मैसेज वहां तक पहुंच सके कि सरकार आपके लिए बनी है और आपकी सरकार है, आपके लिए काम कर रही है। इसमें कहीं ना कहीं फिलहाल इस नीति में गैप है, मैं भी मानता हूं। और चूंकि जनता तक ये चीज पहुंचने में जनता नहीं जानती सुप्रीम कोर्ट ने क्या है, जनता तो ये जानती है बीजेपी की सरकार आई है और बीजेपी की सरकार ने किया है। और मैं जनता को भी इस चैनल से कहना चाहता हूं, थोड़ा धैर्य रखें, सुप्रीम कोर्ट ने जो रूलिंग हमारे सामने आई है वो हमें ही फॉलो करानी है, इसलिए थोड़ा हम लोगों को अपयश मिला है इसमें, और हम लोग जनता ने चुन के भेजे हैं, प्रचंड बहुमत के साथ भेजे हैं, तो प्रचंड ऊर्जा शक्ति के साथ हम जनता के लिए काम करना चाहते हैं और इसमें निश्चित रूप से कोई ना कोई रास्ता शीघ्र अतिशीघ्र निकलेगा। सरकार इसके लिए कटिबद्ध है और गंभीर है।
यहीं पर मैं पंचायतों की एक और समस्या विधायक जी के माध्यम से सरकार तक पहुंचाना चाहूंगा कि जितनी निर्माण एजेंसियां हैं पंचायत संबंधी, तो उसमें क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत या विधायक निधि, सांसद निधि, इनसे जितने काम होते हैं, और पंचायत जो गांव पंचायत काम कराती है, तो गांव पंचायत को भुगतान बाकी तमाम से 10% कम किया जाता है। और उसमें यह बताया जाता है कि जो एस्टीमेट है बाकी तमाम में ठेकेदार का प्रॉफिट इंक्लूड किया जाता है, और क्योंकि पंचायत को नो प्रॉफिट नो लॉस के हिसाब से काम कराना होता है, इसलिए 10% उसको कम भुगतान किया जाता है। ऐसे में पंचायतों को जब नो प्रॉफिट नो लॉस पर काम कराने की एक बाउंडेशन है, तो हम ये बात चाहते हैं कि उन्हें अपने एस्टीमेट में संशोधन करने का अधिकार भी स्वयं ही मिलना चाहिए कि वो हमेशा, चाहे मजदूरी हो चाहे सामग्री हो, वो बाजार में जो रेट हो उसके हिसाब से खरीद के नो प्रॉफिट नो लॉस पर हमेशा काम कराते रहें। और एक दुराग्रह है बड़ा अजीबोगरीब पंचायतों के प्रति, चाहे वो प्रेस हो या लोगों के बीच हो, कि पंचायत प्रतिनिधि और पंचायतें बहुत भारी बेईमान हैं। लेकिन मैंने आज एक बड़ी खास बात सबके सामने रखी है कि केवल पंचायतें ही 10% कम पर काम कराती हैं, और आज भी जो पंचायतों के काम की क्वालिटी है वो बाकी तमाम दूसरी एजेंसियों के कामों से बेहतर है, मगर अजीब बात है, जांच केवल पंचायतों के कामों की होती है और लोगों का, मैं समझता हूं, ध्यान बटाने के लिए ऐसा करवाया जाता है। बाकी दूसरे निधियों से और एजेंसियों से जो काम होते हैं उनकी कोई जांच वगैरह नहीं होती। ऐसा तब मुमकिन है कि उनके स्टाफ उनके पास अच्छे हैं और तकनीकी स्टाफ भी उनके पास मौजूद है और पंचायतों को दूसरों पर निर्भरता रहनी पड़ती है, तो पंचायतों को थोड़ा इस मामले में भी निर्भर बनाया जाए और इस दुराग्रह को जो प्रेस में और लोगों के बीच है मिटाने के लिए, जब पंचायत 10% कम में करती हैं तो कम से कम उन्हें यह आजादी मिले। मैं इसमें भी विधायक जी से पैरवी चाहता हूं।
विधायक जी, एस्टीमेट ग्राम पंचायत अपने हिसाब से संशोधित कर सके, जब कम पैसों में काम कर रहे हैं तो फिर उन्हें आज़ादी क्यों नहीं मिलती और जांच में उन्हें क्यों फंसा दिया जाता है? और ज़्यादातर भ्रष्टाचार ग्राम पंचायत के जो प्रतिनिधि होते हैं, ग्राम प्रधान या सरपंच या मुखिया, उन्हीं के सिर क्यों मढ़ दिया जाता है?
ग्राम पंचायतों को 10% कम उस पर उनके बिल बनते हैं और उनसे ऐसा आग्रह, आग्रह नहीं आदेश रहता है कि आप नो प्रॉफिट और नो लॉस पे काम करेंगे, तो वास्तव में इस तरह का तो ये तो भेदभाव है। और किसी भी जो निर्माण संस्थाएं हैं इस तरह का भेदभाव नहीं होना चाहिए। और ग्राम पंचायत तो अपने में स्वतंत्र बॉडी है, उसको सरकार ने जो नियम बनाए हैं और जो अपेक्षा की गई है ग्राम पंचायत से, गांव की जनता है भाई उसको सही से वहां काम हो सकें, क्वालिटी भी अच्छी देते हैं, तो क-, पैरवी करेंगे निश्चित रूप से। अगर ऐसा मेरे को, मैं इसे स्वीकार करता हूं, मुझे इसकी जानकारी, अ, उस्मान साहब से ही मिल रही है कि 10% बिलो उनके रेट तय किए जाते हैं, तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए। और आज का जो परिस्थिति है उनको ये भी अधिकार मिलना ही चाहिए, जिस प्रकार से बालू नहीं मिल रही और चीज़ नहीं मिल रही तो वो रेट दे सकें अपने, तो उसमें सरकार में बात रखेंगे। इस तरह का भेदभाव ग्राम पंचायतों के साथ और बाकी जो जितनी निर्माण संस्थाएं हैं उनके साथ नहीं होना चाहिए। और अगर है, चूंकि मेरा पंचायती राज ज्ञान शायद उतना नहीं है जितना उस्मान साहब का है, मैं ये भी स्वीकार करता हूँ। वो पुराने, आज वो पूरे भारतवर्ष के ग्राम संघ के, हाँ, तो राष्ट्रीय संरक्षक हैं और वो राष्ट्रीय संरक्षक सही हाथों में संरक्षण है, मैं ये भी मानता हूँ। उनकी जागरूक होना, उनकी जो अवेयरनेस है, तो वास्तव में उनके जो सुझाव हैं वो बहुत अच्छे हैं और इन सुझावों को हम प्रदेश सरकार में और प्रदेश सरकार से ऊपर भी पहुंचाएंगे, मैं उनको ऐसा विश्वास दिलाता हूं।
आपका कोई सवाल हो?
यूं तो फंड, फंक्शन और फंक्शनरीज, ये तीनों शब्द अंग्रेजी के हैं। इन्हें अगर मैं हिंदी में अनुवादित करना चाहूं तो फंड यानी धन, और फंक्शन यानी कार्य, और फंक्शनरीज कार्यकर्ता, काम करने वाले। इन तीनों चीजों पर पंचायतों का कागजी नियंत्रण तो है, और मैं फख्र करता हूं इस बात पर कि एकमात्र गांव पंचायत के प्रधान ही ऐसे प्रतिनिधि हैं जिनके खिलाफ जांच करने के लिए सरकार की तरफ से एक नियमावली है और उसी प्रक्रिया के तहत उनकी जांच भी होती है, और बिना उस प्रक्रिया को निर्धारित किए अगर कोई जांच की बात करता है तो वो जांच स्वीकार नहीं होती और प्रधान के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती। लेकिन आज भी कुछ ऐसी चीजें हैं कि जिन चीजों का फंड लाभार्थी को सीधे दिया जाता है, चाहे वो प्रधानमंत्री आवास योजना हो या स्वच्छ भारत अभियान के तहत शौचालय का निर्माण हो, तो इसका धन तो लाभार्थी के खाते में गया, लेकिन फिर भी
दोषी ग्राम प्रधान हो जाता है।
इन, इन चीजों के लिए भी प्रधान के खिलाफ रिपोर्ट होना ताज्जुब की बात है और एक तरह से घोर अन्याय की बात है। मैं केवल उन्हीं चीजों के बारे में चाहता हूं कि प्रधानों के खिलाफ कार्रवाई हो जिसका सीधा उनसे संबंध हो और जहां उनके पैसा निकालने या खर्च करने में अपने दस्तखत होते हों। मैं इस पर भी आपके जरिए ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। इसके अलावा मनरेगा में जब से पुरानी सरकार के बदले ये दोनों सरकारें बदली, कहीं ना कहीं इसको लेकर एक दुराग्रह पैदा हुआ है और कहीं ना कहीं कथनी और करनी में फर्क आया है और उसकी प्रक्रिया कुछ ना कुछ बाधित हुई है। जिस रफ्तार के साथ हमारे देश के कानून ने लोगों को यह अधिकार दिया था कि वो साल भर में इतने दिन का रोजगार ले सकें, वो रोजगार या तो उन्हें प्राप्त नहीं होता या रोजगार प्राप्त होने के बाद भी उनके भुगतान में देरी होना, तो अगर कोई गड़बड़ी कर देता है तो पंचायत प्रतिनिधि के खिलाफ कार्रवाई हो जाती है, लेकिन जब भुगतान में देरी होती है सरकार के स्तर से
फिर क्या होता है?
तो प्राविधान तो पंद्रह दिन से ज्यादा अगर भुगतान में देरी हो और उसके लिए जो जिम्मेदार हो उनके लिए भी है, तो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती। और जब रोजगार पंद्रह दिन से ज्यादा हो जाए किसी को मांगे हुए और ना मिले, तो इसमें बेरोजगार भत्ता देने तक की बात है, तो क्योंकि वो भत्ता राज्य सरकार की तरफ से दिया जाना है। ऐसे में ये दोनों बिंदु भी कहीं ना कहीं विरोधाभासी हैं और इसमें अमल में कहीं ना कहीं परेशानी है। मैं चाहता हूं ये विरोधाभास भी दूर हो, हमारे विधायक जी इस चीज को भी उसमें रखने की बात करें।
दो बिंदु विरोधाभासी हैं।
देखिए, एक तो उस्मान साहब ने कहा क्या प्रधान को सबसे पहले हिट किया जाता है, कोई भी जांच हो तो सबसे पहले प्रधान की जांच होगी, कोई भी कहीं भ्रष्टाचार की बात हो तो सबसे पहले प्रधान की जांच होगी। भारतीय जनमानस ऐसा है, लोकतांत्रिक व्यवस्था में हमारे इस प्रकार का एक दृष्टि आती है, जो मूल सबसे पहले बेसिक बॉडी है वो गांव है, वहां से चुनाव का सबसे पहला अंकुर निकलता है, चुनाव चुन के आता है, उसके बाद में फिर वो चुनाव, फिर पंचायतें, फिर ग्राम पंचायत के आगे जो बॉडी हो उसका स्वरूप बड़ा होता चला जाता है ग्राम प्रधान से। तो जब वो बड़ा होता चला जाता है तो उसका कद भी उस तरह का ही, तो जल्दी से लोग दूसरे को, बड़ों को हिट नहीं करते, सबसे पहले छोटों को हिट करते हैं। उनको लगता है कि यार ये सबसे छोटी बॉडी है, इसको ही, और यहीं से भ्रष्टाचार की जड़ है, ऐसा माना जाता है कि गांव प्रधान से ही वो सब लोग। लेकिन मैं भी ये मानता हूं, कहीं ना कहीं ये हमारे एक वर्गीकरण का उसका कहीं ना कहीं दोष है, ऐसा नहीं है। आज बहुत आइडल ग्राम पंचायतें भी हैं, आइडल ग्राम प्रधान भी हैं। अब जैसे उस्मान साहब बिल्कुल जहाँ से आते हैं, मैं भी वहीं आसपास का वहाँ रहने वाला हूँ। आज वो पूरे देश में नेतृत्व कर रहे हैं और इसलिए सब जगह तो ऐसा नहीं है और ऐसा होना भी नहीं चाहिए। तो ग्राम प्रधान आज लोग उनको ऐसे ग्राम प्रधान हैं, अगर वो चले जाएं सांसद के पास तो सांसद को भी सम्मान से उस, उन्हें बैठाना पड़ता है, क्योंकि वो जो उन्होंने काम किए हैं गांव में, गांव में उनके लोकतांत्रिक व्यवस्था को उन्होंने फॉलो कराया है।
तो वो एक बहुत उनका जो मूल्य है वो बहुत उच्च स्तर के हैं, इसलिए उनको सम्मान मिलता है। कई जगह ऐसा भी देखा जाता है क्या लोग जेल में जा रहे हैं प्रधान, तो वो कई बार इसलिए होता है और वो वर्गीकरण में इसलिए दिक्कत आती है। ऊपर की बॉडी पे जल्दी से जांच कम करते हैं लोग। हमारे यहाँ भारतीय जो लोकतांत्रिक व्यवस्था जब से बनी तो जैसे जैसे जिसका कद ऊपर बढ़ता चला गया उसको उसी तरीके से सम्मान मिलता चला गया। लेकिन बेस तो ग्राम है और हमें ग्राम प्रधान को भी, चूंकि उसे भी उसी तरह से जनता चुन के भेजती है जिस तरह से विधायक को चुन के भेजती है, जिस तरह से सांसद को चुन के भेजती है, भले ही वो छोटी बॉडी हो, गांव में हजार हो, पंद्रह सौ हो, वोट हो, दो हजार हो, चाहे वो चार लाख का प्रतिनिधि चुना जाता हो, चाहे वो दो हजार का, तो मैं कहूँगा बेस तो ग्राम प्रधान है। और आज ग्राम प्रधान सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति होता है, गांव का प्रथम व्यक्ति होता है, विकास कराता है, उसी के बल पर विधायक बनते हैं। उस्मान साहब जानते हैं अच्छी तरह, जहां ग्राम प्रधान ठीक हैं, कुछ हैं, अगर वो चाहेंगे तो जनमत उसी तरफ जाता है जहां ग्राम प्रधान के कार्यों के ऊपर है। जहां ग्राम प्रधान अच्छे काम करते हैं पूरा गांव उनके साथ खड़ा रहता है, और जहां ग्राम प्रधान अपने व्यक्तिगत संपन्नता और विलासिता के ऊपर खर्च करने वाले बन जाते हैं तो उनका उस तरह का अलग सम्मान रहता है। दूसरा और क्वेश्चन था आपका,
वो धन किसी के में जाता है और कार्रवाई उनके में जाती है। धन सीधे जाता है,
धन सीधा लाभार्थी के खाते में, कार्रवाई प्रधान
धन लाभार्थी के, हाँ, धन लाभार्थी के खाते में जाता है।
कार्रवाई।
हाँ, ऐसा भी है क्योंकि ग्राम प्रधान कहीं भी कुछ हो जाए, देखा भी है, हाँ, जिम्मेदारी उसी की हो जाती है।
जिम्मेदारी उसी की हो जाती है।
और हमारी सरकार पे एक और क्वेश्चन आपने किया था कि बहुत सारी ऐसी व्यवस्थाएं हैं जिसको हमारी सरकार ने संशोधित करके उसको लेकर के आई है। जो पुरानी व्यवस्थाएं थी, जैसे पेंशन की व्यवस्था थी, पेंशन में जो पिछली सरकारें जिस योजनाओं को मनरेगा के आपने चर्चा की, तो कई बार जो सरकारें होती हैं वो अपने तरह से नीतियां बनाती हैं, उसको अपने तरह से उसका आउटपुट दिखता है उनको, वो उनकी जिस प्रकार से वो समाज में अपने को प्रेजेंट करती हैं, उनको लगता है कि इस वर्ग को हमें लाभार्थी बनाना है, कुछ करना है, कल को लोकतांत्रिक व्यवस्था में हमें इसका लाभ मिलने वाला है। फिर कोई दूसरी सरकार बदलती है, जिस प्रकार से पिछली सरकारें थी बदली मनरेगा, चूंकि कांग्रेस के टाइम की योजना थी, उसके बाद केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई, तो उसमें कोई बहुत सारे संशोधन किए हैं। कई बार ऐसा ना हो कि लोग काम नहीं कर रहे और पैसा खाते में चला गया, इसके कारण से कई बार लगता है। लेकिन सरकार हमारी इसको सरकार को और रिफाइन करना चाहती है सिस्टम को, जिससे क्या लोग जिनके खाते में पैसा जाए सरकार से वो काम भी करें, बस इतना है। बाकी सरकार की नीयत बहुत स्पष्ट है, साफ है। दूसरा, पेंशनों के बारे में भी बहुत सारी पेंशनों के सभी लोग, अभी एक वर्ष की ये दस महीने की सरकार है, दस महीने की सरकार में अभी पेंशन का जो पिछली पेंशन थी उनको रोका गया, नई पेंशन अभी लोगों की बनी नहीं। ये बीच में बड़ा एक अशांति जैसा लोगों में है और एक वैक्यूम बना है कि यार ये सरकार, तो उसमें भी मैं कहना चाहता हूं, उसमें भी सरकार इसको रिफाइन कर रही है। सरकार सीधा लाभार्थी के, जैसा उस्मान साहब कह रहे थे, सीधा लाभार्थी, इसमें भी और क्या सिस्टम बिल्कुल रिफाइन भी बिल्कुल एक ऐसी हो इसमें कहीं कोई गुंजाइश ना मिल जाए, ब्यूरोक्रेट से लेके कहीं बीच में कोई बिचौलिया ना पैदा हो जाए, जनप्रतिनिधियों के और उनके बीच में ना कोई पैदा हो जाए। इसको करके सरकार इस सिस्टम को बहुत ही एक बहुत गंभीर होकर बहुत आ, उसमें बहुत तेजी से उसके वर्कशॉप लगा करके और वो सब करके लोगों से पूछ करके ऐसे कामों में लगी है। बहुत जल्दी ही इसको हम इस तरह का कर देंगे कि कहीं बीच में कोई धन इधर उधर ना जाए और जो ग्राम पंचायतों में ग्राम प्रधानों की स्थिति बन जाती है, क्या पता चली जा वहां रहा है उसके बाद भी बदनाम प्रधान हो रहा है, तो प्रधान के ऊपर कोई बदनामी ना आए, प्रधान को कोई रोक टोक ना सके और सीधा संवाद जनता का उसका बन सके और जनता ये जान सके क्या सरकार की और उसकी नीयत क्या है और प्रधान का इसमें कोई कहीं कोई इस तरह का रोल नहीं है। तो इसी सिस्टम को ला करके सरकार चाहती है और सरकार ग्राम प्रधान को अपने एक गांव का एक, जैसे पहले समय में राजा की व्यवस्था थी, बिल्कुल वो अपनी जनता के लिए हर तरह से आग्रही होता था, जनता के लिए सब कुछ, एक मेरी जनता में कहाँ कहाँ क्या क्या चीज़ हो सकती है, उसको ठीक क्या क्या परेशानियां हैं उनको दूर करे, तो ऐसा एक सिस्टम सरकार कर रही है। और बहुत जल्दी ही प्रदेश की सरकार आप देखेंगे, अभी हम लोगों ने जो विधवा पेंशन हो, विकलांग पेंशन हो, वृद्धा पेंशन हो, इन सारी पेंशनों को गांव-गांव जाकर के और बिल्कुल ठीक उचित व्यक्ति उसके खाते खुल सके, उनके उसमें जा सके, उसके लिए कैंप लगा करके और उसके लिए बाध्यता कर रही है। सेक्रेटरी है और है, बाध्य होगा जाकर के प्रत्येक की पेंशन बना सके। और उसमें मैं समझाऊं जो उस्मान साहब की जो परेशानियां हैं, जो ग्राम प्रधान जिससे झेलते हैं, जो ब्लेम लगाते हैं लोग, उनसे निश्चित रूप से इन व्यवस्थाओं को लागू होने के बाद ग्राम प्रधान का जो एक ऑनर का जो एक लेवल है वो बढ़ेगा और कॉन्फिडेंस का लेवल भी बढ़ेगा कि लोग कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर सकेंगे फिर। हाँ भाई, हमारा प्रधान है तो वो कहीं किसी चीज़ में लिप्त नहीं है, वो निश्चित रूप से एक अच्छे मन के साथ, निर्मल मन के साथ लोगों की जनता की सेवा में लगा है। और ये संवैधानिक व्यवस्थाएं जिस प्रकार की अब सरकार जो विधेयक लेकर के आ रही है, इसमें बहुत सारे प्रावधान हैं। उस उस प्रावधानों को आप जब इस समय हम या अडॉप्ट करके जो प्रोसीजर है उसमें ला रहे हैं उसको, और वो होगा।
अखिल भारतीय प्रधान संगठन कौन सी ऐसी मांगे हैं मुख्य जो विधायक जी के माध्यम से सरकार तक पहुंचाना चाहते हैं?
मैं अभी जहां तक प्रमुख मांगों का मामला है, मैं उन तक बात न रख के अभी दो तीन बातें मैं आलोचनात्मक दृष्टि से भी करना चाहूंगा, और वो इस नजरिए से कि हमारे संविधान की एक मूल भावना है न्याय की दृष्टि में कि भले ही निन्यानवे गुनाहगार छूट जाएं, लेकिन एक भी निर्दोष को सजा ना मिले। कहीं ना कहीं चाहे वो नोटबंदी की नीति रही हो, चाहे आधार कार्ड की अनिवार्यता रही हो, चाहे जीएसटी का मामला रहा हो, इन तमाम चीजों को लेकर हमारी केंद्र सरकार या माननीय मोदी जी की नीतियां मेरे नजर में कुछ इस तरह की लगती हैं कि पुरानी अगर मिसाल थी सांप मर जाए लाठी ना टूटे, मगर वो इसका उल्टा करने पर तुले हैं। जनता मर जाए लाठी टूट जाए, भले ही सांप ना मरे।
मतलब लाठी टूट जाए,
मुझे लगता है नौ गंवाओ और सौ कमाओ, जो पुराना एक मुहावरा था, उनका अपनी इन नीतियों के बदले सौ गंवाओ और नौ कमाओ, उस काले धन की कार्रवाई में भी मुझे केवल इस तरह का महसूस होता है। और जहां हम एक तरफ देरी की बात करें कि हम केवल इस जांच भर में कि कौन पात्र है और कौन अपात्र है, इसके बदले हमें लगता है कि यह तो हम सब जानते हैं कि पात्र भी मौजूद हैं, तो चंद अपात्रों को छांटने में हम पात्रों के साथ लगातार अन्याय करते रहे कि उन्हें वो जो कुछ मिलता था वो भी बंद कर दें।
या पकड़ने हैं हमें मगरमच्छ तालाब के, और मगरमच्छ तो कोई ना पकड़ा जाए, पूरे तालाब को भी हम खाली कर दें और मछलियां सारी मर जाएं। मैं इसे आलोचनात्मक दृष्टि से अभी भी अगर कुल कंक्लूजन निकालूं तो कुछ मुझे इस तरह का महसूस होता है, और आम जनता को, क्योंकि हम देहात से जुड़े हैं, कुछ इस तरह का भी महसूस होता है। और यह फर्क भले ही गुजरात में मोदी जी की सरकार बनी है, मैं वहां के जीत के सर, जीतने के परिप्रेक्ष्य में भी इस बात को मानकर चलता हूं कि ग्रामीण क्षेत्रों में एक तरह से उनका सफाया कर दिया है लोगों ने और वो शहरी क्षेत्र में कामयाब हो पाए हैं। तो क्या वो इसे खतरे की घंटी अपने लिए महसूस नहीं करते? इसलिए मैं चाहता हूं कि वो पंचायतों को मजबूती के साथ पकड़े, उनके प्रतिनिधियों को मजबूती के साथ पकड़े, और वहां पर जो आम आदमी है वो कम से कम जब एक जांच करने की बात भी हो रही है तो हमारे योगी जी सबसे पहले यह घोषणा करें, क्या वो अब उन्हें वो चार सौ रुपए महीना नहीं मिलेगी पेंशन, बल्कि उसकी, उसका जो रेट होगा वो बराबर के हरियाणा के कम से कम बराबर होगा, मिनिमम उसका रेट एक हजार से ज्यादा होगा। वह तो आम, मैं अगर मांग करूं उन आम लोगों की तरफ से, तो उन वंचित लोगों के लिए जो विकलांग हैं या बेसहारा हैं, उन्हें वो पेंशन की तादाद कम से कम तीन हजार रुपए महीना हो, ताकि उनकी गुजर बसर बेहतर तरीके से हो सके। मैं आलोचनात्मक दृष्टि से भी ये अपना जो मैंने मामला यहां रखने की कोशिश की उस आम जनता का और पंचायतों का, और सुधारात्मक मैंने बात की, उम्मीद करूंगा हमारे विधायक जी उस गांव की आवाज को वहां तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे।
जी विधायक जी, गांव की आवाज को सरकार तक पहुंचाने की बात कर रहे हैं उस्मान साहब।
देखिए, उन्होंने थोड़ा आलोचना की दृष्टि से, आलोचना सब ठीक नहीं रहेगा,
तर्क वितर्क कह सकते विपक्ष की
एक विपक्ष की दृष्टि से, माने हमारे यहां कहा गया है निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए। तो जब निंदक नहीं होंगे तो हम सुधार की गुंजाइश खत्म हो जाती है। निंदक ना हो तो हमें कोई भी एक राजा होता है तो राजा की नीतियों को लेकर के राजा नीति निर्धारित करता है। आज राजा का स्थान लोकतांत्रिक व्यवस्था में सरकार का है, सरकार बनती है लोकतांत्रिक तरह से चुनी जाती है, वो वो नीतियां निर्धारित करती है। उसके बाद में वैकल्पिक नीति, विपक्ष उसमें वैकल्पिक नीति देता है। वो कहता है इससे ज्यादा बढ़िया जनता इसमें खुश रहने वाली है, आपकी नीति ये ठीक नहीं है। तो मैं मानता हूं उसी रूप में मैं उस्मान साहब को देखता हूं, क्योंकि लोकतंत्र की सबसे बड़ी खूबसूरती यह है कि हमारे सामने प्रतिपक्ष होता है और हर घड़ी हमको वो जगा करके रखता है कि नहीं, आप जो नीति बना रहे हो उसमें वैकल्पिक नीति ये उससे ज़्यादा सुंदर हो सकती है। तो मैं उसी रूप में इसको देखता हूँ। और कुछ चीज़ों में <clears throat> हम सरकार के नुमाइंदे हैं, सरकार चुन के आए हैं। तो मोदी जी की कुछ नीतियों को उन्होंने कहा, जैसे नोटबंदी का, जीएसटी का। नोटबंदी में आप देखेंगे, मैं उस्मान साहब को उन्होंने भी देखा होगा कि नोटबंदी में कभी भी जो जनता लाइन में लगी थी, वहाँ चैनल वाले, आप तो ABPS से हैं, आप भी गए होंगे, तो अगर आपने लगा करके पूछा होगा आप क्या कब से लगे हैं लाइन में, दिक्कत में है, वो कहते थे हम चाहे लाइन में कितने समय से लगे हों, आपको क्या दिक्कत है, मोदी जी जो कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं। मोदी जी इस सुधार को तभी कर पाए, इसको तभी लागू कर पाए जब आम जनता ने उनका साथ दिया। मैं उस्मान साहब का ध्यान आकर्षित करूँगा, उसी समय शायद ग्रीस में, शायद ग्रीस ही में है, I am sure, एक जगह और देख करके इसको नोटबंदी का हुआ था, पूरी जनता सड़कों पर उतर आई थी और वो दूसरे तीसरे दिन ही उनको वो वापस, उन्होंने वापस ले लिया था।
एक मौत हो गई, उसने खुद ही वापस ले लिया।
तो मैं समझता हूँ यहाँ की जनता ने इस चीज को स्वीकार किया था कि हाँ ये ठीक है, होना चाहिए। और कई बार कुछ रहे होंगे लेकिन ये प्रयोग जनता ने स्वीकार किया, इसलिए मैं इसको सफल ही कहूँगा। जीएसटी का भी प्रयोग है। इस प्रयोग के बाद उस्मान साहब ने स्वयं ही बताया कि गुजरात में गाँव में पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी को नकारा गया, हम लोग हारे। बेशक रूप से मैं स्वीकार करता हूँ, हम लोग गुजरात में गाँव में हारे।
इसीलिए 116 से 99।
एक मिनट, 116 से 99, जहाँ तक देखिए पांचवी बार सरकार बनी है, और पांचवी बार की सरकार बनने में लोग तो दूसरी बार जब सरकार बनती है तो सफाई हो जाते हैं। आपको ध्यान कराना चाहता हूँ, दूसरी बार सरकार बनने में आज की जो परिस्थिति है, जो भारतीय जनमानस है, जिस प्रकार की ग्लोबल एक लाइफ स्टाइल आदमी ने अडॉप्ट की है, वो इस प्रकार की है कि तुरंत चेंज चाहता है। वो चाहता है आज मैंने इसको देख लिया, अगली बार नहीं देखना, दूसरे को देखना है। और उसके बाद गुजरात में हम पांचवी बार आए हैं और 116 से 99 हुए हैं, बहुत बड़ा फर्क नहीं है। एक और दूसरे फर्क इसमें मैं बता देना चाहता हूँ, गुजरात में मोदी जी थे, उस समय मोदी जी थे, उसके बाद दूसरी जब वो आए, जब देश के प्रधानमंत्री घोषित हुए, उसके बाद में मुख्यमंत्री बदला, तो बहुत बड़ा ज़्यादा फर्क नहीं मानता मैं। मुख्यमंत्री बदल गया और 116 से हम 99 रह गए, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मैं इसको बहुत बड़ी मानता हूं। क्या ये बंगाल में कम्युनिस्टों की सरकार के बाद या केरल में उनके बाद में गुजरात की सरकार उस पद चिन्ह पर चली है, जहां क्या उसको पांचवी बार लोगों ने चुन करके भेजा है। और गांव में मैं मानता हूं नोटबंदी का असर वो तो शहरों में होना चाहिए था। मेरा अपना व्यक्तिगत है, मैं पार्टी की तरफ से नहीं कह रहा, क्योंकि नोट की आवश्यकता तो शहर के व्यापारियों को और उनको होती है। गांव का व्यक्ति बहुत ज्यादा नोट उठ के ना उसके पास इतना बैंक में धन होता है, क्योंकि ये जो अर्थतंत्र है ये केंद्रित होता चला जाता है, कस्बे की तरफ, कस्बे से बड़े शहर की तरफ है, मोनोपोलिस सिटी की तरफ, फिर मेगालोपोलिस सिटी की तरफ। आज अगर जो धन हमारे पास में पाकबड़ा कस्बा है, कुंदरकी है, वो उसका चला जाएगा ज्यादा कहाँ होगा, मुरादाबाद, मुरादाबाद से ज्यादा दिल्ली, दिल्ली से ज्यादा बॉम्बे, बॉम्बे से ज्यादा जाओगे न्यूयॉर्क। एक ही क्रम है। तो ज्यादा दिक्कत किसको होनी चाहिए थी? शहरों के लोगों को होनी चाहिए थी। शहर के लोगों को नकारना चाहिए था बीजेपी को। और मैं समझता हूं शहर में उसको पूर्ण स्वीकारता मिली, इसी के कारण से सरकार बनी। तो उस्मान साहब का जो आलोचना का, आलोचना डायरेक्ट नहीं कहेंगे लेकिन सुझाव कहेंगे, और वो प्रतिपक्ष की तरफ से सुझाव कहेंगे, और मैं उनके सुझाव को हम चिंतन करेंगे, मनन भी करेंगे। सरकार है और हमारी सरकार प्रदेश और केंद्र में हमारी सरकार का उद्देश्य, मैं उस्मान साहब को कहना चाहूँगा, हमारी सरकार का उद्देश्य कोई सिर्फ सारे किसी भी प्रपंचों को करके सत्ता प्राप्ति करके उसका सुख भोगना, व्यक्तिगत संपन्नता और परिवार की विलासता कमाना नहीं है। हमारी सरकार का उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ भारत को दुनिया में पुराना खोया हुआ वैभव प्राप्त कराना है, जहां से पूरी दुनिया भारत के ज्ञान को लिया करती थी और भारत पूरी दुनिया को एक मानवता के रास्ते सिखाया करता था, उसी तरफ पुनः हम भारत को लेकर के जाएं। इसीलिए आज के रिफाइन राष्ट्रवाद को जो बीजेपी ने दिया है वो लगातार लोग उसको स्वीकार कर रहे हैं। और ये वर्ग भेद, जाति भेद, पंथ भेद, इससे ऊपर उठ करके सबका साथ सबके विकास के लिए हम लोग लगे हैं। और हम पे बाकी हम विपक्ष के, प्रतिपक्ष के जो भी सुझाव आएंगे, जनता के हित में आएंगे, देश के हित में आएंगे, हम उन्हें निश्चित रूप से पूरे आदर के साथ स्वीकार करेंगे और उस्मान साहब के इन सुझावों को भी निश्चित रूप से कहीं ना कहीं विचारणीय और पुनर्विचारणीय बेला में इनको रखेंगे और इनसे उनकी जो विद्वता है, उनकी जो योग्यता है, पूरे देश में वो ग्राम संघ के प्रधान हैं, उनको वो निश्चित रूप से पटल पे कहीं ना कहीं अपने, हाँ, निश्चित रूप से मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा आज के इस डिबेट के लिए।
पूरा सम्मान दिलाने का प्रयास
बहुत महत्वपूर्ण विषय है। पुनः धन्यवाद।
तो ये थे प्रधान संगठन के राष्ट्रीय संरक्षक जी।
लेकिन मैं, मैं अभी भी जरा
एक और कोई सवाल करना चाहते हैं?
जहां तक हम पुरातनता की अगर हम बात करें तो हमारे प्रधानमंत्री जी अपने मन की बात करते हैं और पुरातनता में हमारे पुराने बादशाह, पुराने राजा ये कोशिश करते थे कि जनता अपनी बात मुझसे कहे। इस भेद को हम चाहते हैं कुछ ना कुछ मिटे। दूसरा, ये जब सरकार लोकतंत्र में बनाई जाती है तो मोदी जी को पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाकर लोगों ने दी, तो उनको यह भी पूरी आजादी दी लोगों ने कि वो जैसी चाहे नीति लागू करें, और उन्हें पूरा समय दिया गया। लेकिन अब उनका अंत समय है, चुनाव में दोबारा जब वो लोगों के सामने जाएंगे तो हर हालत में लोग बेरोजगारी के बात के बारे में बात करना चाहेंगे, उस काले धन का क्या रिजल्ट मिला इसके बारे में जरूर बात करना चाहेंगे, और जो कुर्बानी लोगों ने लाइन में लगकर दी, खड़े होकर दी, जान की शक्ल में भी दी और अपना राष्ट्रीय समय खर्च करके भी दी, इसका लाजमी तौर पर हिसाब मांगा जाएगा। लेकिन फिर भी इन बातों के साथ साथ मैं अपने भारतीय प्रधान संगठन की तरफ से दो तीन ऐसी खास बातें लाजमी तौर पर चाहता हूं। हर हालत में संविधान की भावना के अनुरूप सत्ता विकेंद्रीकरण में ग्राम पंचायतों की भूमिका, जैसे ग्राम सभा, विधानसभा और लोकसभा, इन ती, ये तीन सभाएं हमारे यहां कार्यरत हैं, तो उस छोटी वाली सभा को पूर्ण अधिकार मिले, उसे अपने यहां के कर्मियों पर पूर्ण नियंत्रण हो, वो नियुक्ति को लेकर भी और अपनी जरूरतों को लेकर भी हो, और जितना भी सरकारें या कोई भी एजेंसी बजट खर्च करने की बात करें, उनकी निर्माण एजेंसी हर हालत में ग्राम पंचायत हो और उन योजनाओं की स्वीकृति स्थानीय स्तर पर पंचायतों के जरिए ली जाए। ये चंद ऐसी जरूरतें हैं और अहम बातें हैं जिनका हर हालत में इंप्लीमेंटेशन होना चाहिए। और पंचायत प्रतिनिधियों को, क्योंकि खासकर ग्राम स्तर के पंचायत प्रतिनिधियों को, प्रधानों को पार्टी बंदी और दूसरी रंजिशों के साथ अपनी जान भी धोनी पड़ जाती है। ऐसे में बड़ी आसानी के साथ एक बीमा पॉलिसी, अगरचे उसका प्रीमियम सरकार अपने स्तर से जमा ना करे, ग्राम निधि से ही अगर जमा करने की इजाजत दे दी जाए, तब भी उनके लिए किसी पॉलिसी का निर्धारण कर लिया जाए कि उनकी आकस्मिक मृत्यु पर उन्हें दस लाख मिल जाए, या उनके कार्यकाल पूरा करने पर उन्हें कोई बाद में भी एक कोई ऐसा कंपनसेशन टाइप कोई ना कोई एक जैसे मानदेय उनको इस वक्त दिया जाता है, कोई ऐसी एक पेंशन जैसी हो ताकि एक उनके साथ ये बात बरकरार रहे और उन्हें एक सम्मान की बात रहे। ऐसे में भले ही अगर मैं अंतिम तौर पर भी कहना चाहूं तो उन्हें मानदेय की नहीं बल्कि सबसे ज्यादा मान की जरूरत है। वो उनका मान उनके अधिकारों के रूप में मिले, उन्हें स्थायित्व के रूप में मिले और जनता को जरूरत के रूप में मिले, मैं ऐसी अपेक्षा करता हूं।
उस्मान साहब, हाँ शॉर्ट में कहूँगा, हमारे प्रधानमंत्री साहसी प्रधानमंत्री हैं और उनकी राजा की नीति और नियत दोनों में जब जनता विश्वास करती है उसी के बल पे वो निर्णय कर पाता है राजा।
शॉर्ट में बता दीजिएगा।
तो प्रधानमंत्री ने जो जनता के लिए निर्णय किए हैं, जो नीति लाए हैं, मैं समझता हूं सरकार के ये
नहीं, सवाल ये
एक साल बचा है, उसमें हम लोग सरकार फिर पुनः जनता में अपना वोट मांगने के लिए, अपने विश्वास लेने के लिए लौटेगी। और मुझे पूर्ण विश्वास है, चूंकि उन्होंने जनता के लिए निर्णय किए हैं, वो निर्णय कई बार कठोर भी होते हैं और कठोर निर्णय ऐसा नहीं है कि सांप भी मर जाए लाठी ना टूटे, तो ये तो एक मध्य की स्थिति हो गई। हमें कोई परिवर्तन लेना है तो मोदी जी इस चीज़ के लिए जाने जाते हैं, उन्होंने किए हैं। और जो दूसरे सवाल किए हैं उस्मान साहब ने, वो वास्तव में सुझाव जोरदार है, मैं उसका समर्थन करता हूं।
पेंशन और बीमा।
और ये ग्राम से लेके और विधानसभा और लोकसभा तक हूं, ये अच्छा सुझाव है। जो भी जनप्रतिनिधि चाहे ग्राम प्रधान चुन के आए या विधायक चुन के आए या सांसद चुन के आए, उसका कोई बीमा उस निधि से हो। क्योंकि ऐसा लोकतांत्रिक व्यवस्था ऐसी है, वो होल टाइमर होता, चाहे वो विधायक हो, सांसद हो, प्रधान हो, तो उसको कहीं ना कहीं एक एक आर्थिक रूप से एक सिक्योर, एक हाँ, उसको ये मिल जाए कुछ ना कुछ, कोई बात होगी, कुछ होगी, तो तू चूंकि जनता के साथ है।
सिक्योरिटी मिल जाए उसके परिवार।
और मैं सुझाव, इस सुझाव को हम लोग विधानसभा में भी रखेंगे, कोई ना कोई बीमा विधायक का, प्रधान का या सांसद का होना चाहिए। और वास्तव में अच्छा सुझाव है, मैं इसके लिए उनको धन्यवाद देता हूँ।
आगे भी पंचायतों को लेकर एबीपीएस की ये जंग जारी रहेगी। तब तक के लिए अजय को दीजिए इजाजत। नमस्कार।